Hello Friends, Welcome to easyfoodmaking.com आज हम बनाने जा रहे हैं MTR गुलाब जमुन से पैनकेक जो बहुत ही यूनीक होगा और बहुत ही यमी होगा चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना गुलाब जमुन पैनकेक बनाने के लिए सबसे पहले हम शुगर सिरफ बना के रेडी करेंगे लिए 1 काट्टोरी च्छगर लिया है. इसको पैन में डाल देंगे सेम कॉंटिटी में बाटर भी डालेंगे हम 1 काट्टोरी. धान फिसको लिए हमें डौप क gobierno कि लिए लिए वापछे निली है। इसको भी इसमें डाल देंगे । चार-पांच धागे केसर के भी डालेंगे, अब हम पैन को गैस पे रप्रिपते हैं पाच निट के लिए ताकि इमारा शुगर-शिरप बनके देडी हो जाए, हमने मेडियम हाई फ्लेम पे शुगर-शिरप बनने को रख दिया है, तब तक हम यह पेस्ट त्यार कर लेते हैं, एम्टी आर गुलाब जामन पॉडर, हमने वन कटूरी लिया है, फुल, अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूट डालती हुए, इसका एक पकोड़ी जैसा गूल बनाएंगे, गूल हमारा बनके रेडी है आप देख सकते हैं, लंस फ्री हो गया है, कुछ इस तरह से, हमने इसमें एक छोटी ग्लास पूरा दूद का यूश किया है, इसमें से दो चमल दूद बच गया है, अब अपना शुगर शिरफ चिक कर लेते हैं, और इसको दो मिनिट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देते हैं, हमने पांच मिनिट के लिए शुगर शिरफ को मेडियम अब देख सकते हैं, कोप सारे बवल आने स्टार्ट हो गया है, शुपर शिरफ हमारा रेडी हो चुका है, अब हम गैस को आफ कर देते हैं, और इसको साइड में रख देते हैं, हमने पैन को रख दिया है, गरम होने के लिए फ्लेम को मेडियम हाई रखेंगे, अब इसमें थोड़ा सा गी डालेंगे, फैला देंगे चारो तरफ, पैन हमारा गरम हो चुका है, हमें कल्ची की साहता से, पैन के बनाएंगे, इसको डालेंगे टार्टिस पे, बड़ा चुटा आप अपने मनफसंद के निसार बना सकते हैं, थोड़ा सा फैला देंगे, हम चारो तरफ से थोड़ा थोड़ा भी और डालेंगे, नेचे से हमारा पैनकेक सिख चुका है, उपर से पता चल सकता है, आप देख सकते हैं, बबल आके फूट गए हैं इसमें, तो हम इसको पलट देंगे, थोड़ा केर फिलेंगे, थोड़ा ज़से हम जाएं, ध्यान रुकें, अध्यान रुकें, थोड़ा धर रखना है, अधर वाइस जल सकता है, अब इसको प्लेट मे निकाल के रख देंगे, और सेम इसी तरह से हम सारे पैनकेक रेड़ी करेंगे, सेम प्रोसेस, थोड़ा सा घी डालेंगे, अच्छे से फैला देंगे, सारे पैंकेक हमने बना के प्लेक में रख लिया है, हमने घी का यूज बहुत कम किया है, आप चाहे तो ज़्यादा घी का यूज कर सकते हैं, अब हम पैंकेक सर्फ करेंगे, हमने शुगर शिरत को कर लिया है, तक यह बहुत ज्यादा ठंडर हो चुगा है, अम इसमें थोड़ा थोड़ा शुगर शिरप डालेंगे, दो चनमच काफी है, थोड़ा से बदान डालेंगे, कटी हुई बदान, थोड़ा से पिस्ता, थोड़ा से मावा, सेम है, इसके उपर दूसरा रखेंगे, और इसपे भी है, टू टेबल स्पूम शुगर शिरप डालेंगे, तो हम वन टेबल स्पूम गंडेंज मिल्क टालेंगे, थोड़ा ऐसे डिजाइन करते हुए, आपको बहुत ही पसंद आएगा, एक बार जरूर ट्राइ करें, और अगर आपको यह एस्पी अच्छी लगे, तो प्लीज, लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकान को दबने ना भूले, तक कि मारे आने वाले वीडियो के नाटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे, थैंक्स वो वाचिंग, सीव सुन इन अनुद वीडियो